एक बंधन बुनते जाएंगे।
माँ, ये रस्म तो आपके घर पे होती भी नहीं है ना?
पर बिटिया को खुश रखने की रस्म तो हर घर में होती है ना?
न्यूज़ Wrap India देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। अभी जो आपने वीडियो देखा ये Tanishq jewellery का ऐड है और दिवाली और दशहरा से ठीक पहले Tanishq ने ये ऐड बनाया। ये ऐड में ऐसा क्या खास बात है जिसे लेकर पूरा विवाद हो रहा है, पूरा बवाल हो रहा है और कैसे Tanishq ने इस ऐड के माध्यम से देश में love jihad को बढ़ाने की एक बड़ी साजिश रच दी है। आखिर Tanishq का ये बहिष्कार क्यों किया जा रहा है, यही बातें मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। इसलिए आप ये वीडियो पूरा देखें ताकि आपको Tanishq jewellery से जो जुड़ा ये ऐड है इसका कनेक्शन पाकिस्तान और दूसरे देशों के मौलानाओं से भी कैसे होता है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं।
रिश्ते हैं कुछ नए नए, धागे हैं ये कच्चे पक्के।
अब देखिए, दिवाली और दशहरा कुछ ही दिन बाद मनाए जाने वाला है और इस दौरान सनातन हिंदू धर्म परिवार अपने पर्व को मनाने की तैयारी में लगा है और इसी वक्त Tanishq ने हिंदुओं की आस्था पर चोट किया है। आप इस ऐड को देखिए और समझिए कि कैसे इस एडवर्टीजमेंट का कॉन्सेप्ट बनाने वाला जो इंसान है, जो टीम है, वो कितनी घटिया है, उनकी सोच कितनी घटिया है, क्योंकि उनको अपना प्रोडक्ट जो है वो हिंदुओं को बेचना है। इसलिए दशहरा और दिवाली से ठीक पहले ये ऐड रिलीज किया गया, लेकिन इसी ऐड में हिंदू धर्म का अपमान किया गया। इस ऐड में दिखाया गया है कि एक हिंदू लड़की जिसकी शादी मुस्लिम परिवार में होती है, उसकी गोद भराई होने वाली है और वो इस बात से चौंक जाती है कि मुस्लिम परिवार उसकी हिंदू संस्कृति और भावनाओं का कितना ख्याल रखते हैं, इसलिए वो भावुक हो जाती है। महिला इस ऐड में ट्रेडिशनल साड़ी पहनी है, बिंदी लगाए हुए है और उसके आसपास जो लड़कियां हैं वो मुस्लिम वेशभूषा में है। पीछे एक मुस्लिम टोपी पहना आदमी भी गुजर रहा है, यानी इसे दिखाया गया कि एक ये मुस्लिम परिवार है। आपने इसे एस्टैब्लिश कर दिया। इसके बाद इस नई नवेली बहू को गार्डन में ले जाया जाता है, वहाँ दीप मालाएं रखी है और वहीं एक नटराज की मूर्ति है। अब देखिए, इसे धार्मिक सहिष्णुता के तौर पर दिखाया जा रहा है, इसलिए इस ऐड का नाम भी रखा गया है interfaith. इसका मतलब है दो धर्मों के बीच विश्वास और प्यार। जब लड़की पूछती है अपनी सास से, उस महिला से जो मुस्लिम है, कि मुस्लिम परिवार में ये रस्म क्यों निभाई जा रही है गोद भराई की, तो महिला कहती है कि बेटी को खुश रखने के लिए कोई भी रस्म मनाई जा सकती है।
एक बंधन बुनते जाएंगे।
माँ, ये रस्म तो आपके घर पे होती भी नहीं है ना?
पर बिटिया को खुश रखने की रस्म तो हर घर में होती है ना?
लेकिन इस ऐड बनाने वाले को क्या राहुल याद है? वो 18 साल का लड़का जिसने एक मुस्लिम लड़की से प्यार किया, लेकिन उसके बदले में उसी मुस्लिम परिवार ने उसकी लिंचिंग कर दी, बेरहमी से उसकी हत्या कर दी। उस वक्त किसी को ये असहिष्णुता नहीं दिखाई दी। सब चुप थे और सबकी जुबान पर ताला लगा था। हर वक्त हिंदू धर्म से त्याग, बलिदान और सहिष्णुता की उम्मीद की जाती है, लेकिन उनसे ये भी उम्मीद की जाती है कि आप उनके धर्म का अपमान करते रहें और वो चुप रहें। हाल में ही love jihad की कितनी घटनाएं हुई, इस पर मैंने वीडियो भी बनाया है कि कैसे केरल के बाद यूपी love jihad का सबसे बड़ा अड्डा बनता जा रहा है और कैसे love jihad के नाम पर हिंदू बहनों को फुसलाकर उनका धर्म परिवर्तन कराने की बड़ी साजिश की जा रही है, लेकिन इस पर कोई आवाज़ नहीं उठाता। वहीं Tanishq जैसी बड़ी कंपनियां जो हैं वो ऐड बनाती हैं तो उसमें भी वो मुस्लिम धर्म में दिखाते हैं कि मुस्लिम धर्म में लड़कियां जो हिंदू हैं वो कितनी खुश हैं। क्या ये एक तरह से love jihad को प्रमोट नहीं किया जा रहा? आखिर दिवाली दशहरा के समय Tanishq एक ये भी ऐड बना सकता था कि मुस्लिम परिवार से आई हुई लड़की हिंदू परिवार में आती है, वहाँ की बहू बनती है और वहाँ हिंदू पर्व, हिंदू रीति रिवाजों में शामिल होती है, वहाँ उन्हें धार्मिक सहिष्णुता Tanishq वालों को क्यों नहीं दिखती? अब देखिए, Tanishq ने ही एक दूसरा ऐड बनाया है जिसमें माँ भगवती को देवी शक्ति बताते हुए कोरोना वायरस जैसे राक्षस का सर्वनाश करने की बात की गई है। देखिए, अपनी jewellery को बेचने के लिए हिंदू देवी देवताओं का ये सहारा लेते हैं, अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए पूरी तरह से हिंदुओं का सहारा लेते हैं, लेकिन हिंदुओं का ही अपमान करने का मौका भी ये नहीं छोड़ते। इसलिए तो social media पर Tanishq का आज बहिष्कार हो रहा है और social media पर कई लोग हैं जो Tanishq का बहिष्कार कर रहे हैं, कड़े शब्दों में इस ऐड की निंदा कर रहे हैं। ट्विटर के यूजर खेमचंद ने लिखा है कि मुस्लिम परिवार में हिंदू बहू दिखाकर मुस्लिमों को ग्लोरीफाई किया जा रहा है, ऐसा क्यों नहीं दिखाते कि हिंदू परिवार में मुस्लिम बहू आती है। इसी तरह राधा रामदास लिखते हैं कि Tanishq का ये ऐड जो है वो love jihad को बढ़ावा दे रहा है, जो हिंदू लड़कियों को अपने जाल में फंसाते हैं और बाद में हिंदू लड़कियों की हत्या हो जाती है। वहीं आशुतोष लिखते हैं कि ये ऐड बनाने से पहले टाटा को ये देखना चाहिए था कि love jihad की वजह से आज तक भारत में कितनी हिंदू लड़कियों की हत्या कर दी गई है। हर बार ऐसा क्यों होता है कि यही दिखाया जाता है कि हिंदू लड़कियां ही शादी कर मुस्लिम घरों में जाती है, इसका रिवर्स क्यों नहीं होता? आखिर हमारे देश में love jihad ही क्यों फैलता है? क्यों? इसकी वजह है क्योंकि सनातन हिंदू धर्म कभी अपने बच्चों को ऐसी सोच रखने की शिक्षा नहीं देता।
और हम यहाँ चूक कर जाते हैं। हम अपनी बेटियों को love jihad से बचाने के लिए शिक्षित नहीं करते। हम अपने बेटों को तो ये शिक्षित देते हैं, हम अपने भाइयों को ये शिक्षा देते हैं कि मुस्लिम धर्म से अगर प्यार करना है तो love jihad सोच कर प्यार नहीं करना। लेकिन जब बारी आती है मुस्लिम धर्म की तो वो तो बिल्कुल ऐसा ही सोचते हैं कि उन्हें love jihad करना है, उनकी आबादी इसी तरह बढ़नी है और हिंदू लड़कियों का धर्म परिवर्तन कराना है, जिससे वो एक तरह से सनातन धर्म को आघात पहुंचा सके, वो चोट पहुंचा सके। इस तरह का ऐड बनाने वालों की सोच इन मौलानाओं की तरह है जो हिंदू धर्म को तबाह और बर्बाद करने के लिए पैदा हुए हैं।
वो वापस आए महिपालपुर की बत्ती के पर पहुंचकर मैंने कहा कि भाई साहब भाई मान लिया ना आपने? ठूक कर उसने कहा कि दिल से मान लिया। तो मैंने कहा भाई मान लिया तो भाई की सदा भी सुन लो एक मोहब्बत भरी। मैंने बात करना शुरू की, 10-11 मिनट में वो कलमा पढ़ने के लिए तैयार हो गया। उसने कहा कि मुझे ऐसी इस सूरत से नफरत थी, शक्ल से भी नफरत थी। वो कहने लगे कि देखिए हमारे यहाँ हिंदुओं को, खुद कहने लगे कि हिंदुओं को मौत माल की बड़ी मोहब्बत दी है ऊपर वाले ने, तो उसकी वजह से मुसलमान सवारी बैठती थी तो उतारता तो नहीं था कि पैसे देकर जाएगा, लेकिन अच्छा नहीं लगता था क्यों बैठ गया। और उतरने से पहले ऐसे जले हुए दो चार जुमले सेंटेंस कह के उतारता था कि हफ्तों तक जलता रहता होगा वो बेचारा। और आपके लिए भी सोचा था मैंने, मैं आज बैठा है मुल्ला बैठा है तो मैं कुछ कहूंगा, ये ये कहूंगा, सोच रखे, याद कर रखे जुमले जो बहुत जलाने वाले। मगर आपने ऐसी मोहब्बत से भाई कह दिया, दिल धो दिया आपने। अभी जब तक इंटरव्यू छपा था उस वक्त तक उसके खानदान, अजीजों, रिश्तेदारों, दोस्तों में से 83 लोग उसकी कोशिशों से मुसलमान हो गए थे।
इसी कड़ी में Tanishq का ये ऐड भी सामने आया है जो ये साफ साबित करता है कि भारत में सहिष्णुता का राग अलापने वाले ये लोग जो हैं, इनके दिल में असल में हिंदू धर्म के प्रति कितनी घृणा भरी हुई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करें। जय सनातन, वंदे मातरम।